दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं, राष्ट्रगीत और राष्ट्रगान देश की उन धरोहरों में से है जिनसे देश की पहचान जुड़ी होती है। प्रत्येक राष्ट्र के राष्ट्रगीत और राष्ट्रगान की भावनाएं भले ही अलग-अलग हो, लेकिन उनसे राष्ट्रभक्ति की भावना की ही अभिव्यक्ति होती है। गणतंत्र दिवस की चौहत्तरवीं वर्षगांठ के मौके पर हम आपको बताने जा रहे हैं भारत के राष्ट्रगीत और राष्ट्रगान के बारे में, जिसको लेकर लोग अक्सर संशय में पड़ जाते हैं। दरअसल दोनों के प्रति लोगों के मन में सम्मान का भाव रहता ही है, लेकिन कई बार लोग ठीक से बता नहीं पाते। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं कि भारत के राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत के बारे में क्या है उनमें अंतर। तो बढ़ते हैं वीडियो की ओर। तो क्या है भारत का राष्ट्रगान? जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता, यह भारत का राष्ट्रगान है जिसे अनेक अवसरों पर गाया या बजाया जाता है। इसकी रचना प्रख्यात कवि रविंद्रनाथ टैगोर ने की थी। यह मूल रूप से बांग्ला भाषा में लिखा गया था, लेकिन बाद में इसका हिंदी और अंग्रेजी में भी अनुवाद कराया गया। रविंद्रनाथ टैगोर ने राष्ट्रगान की रचना वर्ष 1911 में ही कर ली थी। इसे पहली बार 27 दिसंबर 1911 को कोलकाता के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक में गाया गया था। 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा द्वारा इसे स्वीकार किया गया। राष्ट्रगान के पूरे संस्करण को गाने में कुल बावन सेकंड का समय लगता है। राष्ट्रगान को बजाते समय क्या सावधानी बरतनी होती है, आइए देखते हैं। दोस्तों, अधिकतर लोगों को पता नहीं होता कि राष्ट्रगान बजते समय क्या सावधानी बरतनी चाहिए। दरअसल राष्ट्रगान जब भी कहीं बजाया जाता है तो देश के प्रत्येक नागरिक का ये कर्तव्य होता है कि वो अगर कहीं बैठा हुआ है तो वो उस जगह पर खड़ा हो जाए और सावधान मुद्रा में रहे। साथ ही नागरिकों से ये भी अपेक्षा की जाती है कि वो राष्ट्रगान को दोहराए या गुनगुनाए। तो अब हम देखते हैं भारत का राष्ट्रगीत क्या है। भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम है। इसके रचयिता बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय हैं। उन्होंने इसकी रचना साल 1882 में संस्कृत और बांग्ला मिश्रित भाषा में किया था। यह स्वतंत्रता की लड़ाई में लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत था। इसे भी भारत के राष्ट्रगान जन गण मन के बराबर का ही दर्जा प्राप्त है। इसे पहली बार साल 1896 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सत्र में गाया गया था। राष्ट्रगीत की अवधि लगभग एक मिनट नौ सेकंड की होती है।
दोस्तों, आपको ये बता दें कि वंदे मातरम को लेकर कोई खास नियम या कानून बनाया नहीं गया है, इसे आप कहीं भी गा सकते हैं। तो आज की वीडियो में हमने देखा कि राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत में जो सबसे बड़ा अंतर है वह यह है कि राष्ट्रगान को संवैधानिक दर्जा प्राप्त है, वहीं राष्ट्रगीत को National Song का दर्जा मिला हुआ है। जानते ही होंगे कि जन गण मन राष्ट्रगान है तो वहीं वंदे मातरम राष्ट्रगीत है। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा और मिलते रहेंगे ऐसे नॉलेजेबल वीडियोस के साथ। तब तक stay happy, stay healthy, bye bye.